Shiv ji ka trishul. Bhagwan Bholenath ke trishul की महिमा से पूरा विश्व परिचित है, लेकिन आज भी पुरातत्व विभाग द्वारा शिव के त्रिशूल पर शोध की जा रही है और इसी से प्रेरित होकर Bholenath के त्रिशूल की महिमा का चित्रण धार्मिक काल्पनिक कहानी के रूप में किया गया है। मुझे पूरा विश्वास है कि यह कहानी आपको शिव के त्रिशूल की शक्ति से अवगत करवाएगी। एक बहुत ही पुराना गांव था जहां बहुत से प्राचीन खंडर बने थे और इन खंडरों में कई वर्षों से पुरातत्व वैज्ञानिक रिसर्च के लिए आया करते थे। वैज्ञानिकों को इस गांव से हिंदू संस्कृति से जुड़ी कई प्राचीन वस्तुएं प्राप्त हुई थी, इसीलिए यह गांव प्राचीन हिंदू सभ्यताओं की खोज के केंद्र के रूप में जाना जाता था। लेकिन उनकी खोज अभी तक अधूरी थी, क्योंकि वहाँ धार्मिक ग्रंथों में बताया गया अर्थशास्त्रों की खोज में लगे हुए थे। एक बार उसी गांव के मैदान में बच्चे फुटबॉल खेल रहे होते हैं। अचानक उनकी फुटबॉल एक गड्ढे के अंदर चली जाती है। गड्ढा काफ़ी गहरा था, इसलिए बच्चों की हिम्मत उस गड्ढे के अंदर जाने की नहीं हो रही थी। तभी गांव में एक फेरी वाला कपड़े बेचने आता है। उसे बच्चे रोक लेते हैं और उससे अपनी फुटबॉल निकालने की जिद करने लगते हैं। फेरी वाला बच्चों की जिद मानकर गड्ढे के अंदर घुस जाता है। अंदर बहुत अंधेरा था, जिस वजह से उसे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। वह अंदाजे से नीचे उतरता जा रहा था। अचानक उसका पैर फिसल जाता है और वह गड्ढे के अंदर जाकर फंस जाता है। फेरी वाला दर्द से चीख उठता है और उसकी आवाज़ सुनकर आसपास के लोग गड्ढे के पास जमा हो जाते हैं और सभी उसे निकालने की कोशिश करने लगते हैं। फेरी वाला किसी चीज़ से अटक गया था और उसके पैर की हड्डी टूट चुकी थी, जिसके कारण वह खड़ा नहीं हो पा रहा था। उसे निकालने के लिए सरकारी बचाव दल को बुलाया जाता है। बचाव दल के अधिकारी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट के साथ गड्ढे के अंदर प्रवेश करते हैं। उनके पास तेज रोशनी की टॉर्च होती है, जिससे वह गड्ढे के अंदर सभी चीज़ों को साफ-साफ देख पा रहे थे। वह जितने नीचे उतरते जा रहे थे, उतना उन्हें सांस लेने में परेशानी हो रही थी। जैसे ही वह फेरी वाले के करीब पहुंचते हैं, फेरी वाला एकदम बड़े लोहे के स्तंभ में फंसा होता है। अधिकारी उसे बड़ी मुश्किल से रेस्क्यू करके गड्ढे के बाहर ले आते हैं, लेकिन गड्ढे के अंदर लोहे के स्तंभ उन्हें विचलित कर रहा था, क्योंकि गड्ढे के आसपास कोई घर नहीं था। फिर इतना बड़ा लोहा कहाँ से आया? वह लोहे को बाहर निकालने का फैसला करते हैं, लेकिन यह क्षेत्र पुरातत्व विभाग के अंतर्गत आता था, इसलिए यहाँ उपस्थिति किसी की खनिज को बिना उनकी अनुमति के लिए नहीं किया जा सकता था। बचाव दल के अधिकारी पुरातत्व विभाग को बुला बुलावा भेजते हैं और जैसे ही वह इस लोहे के स्तंभ की जांच करते हैं तो उनकी खुशी का ठिकाना नहीं होता, क्योंकि यह चीज़ लोहे की नहीं बल्कि अंतरिक्ष के ग्रह में उपस्थित विभिन्न प्रकार की खगोलीय धातुओं से बनी बना हुआ स्तंभ प्रतीत हो रहा था, जो कि पृथ्वी में इकलौता था। उस धातु के गहन अध्ययन से उन्हें इस बात का एहसास हो चुका था कि यह जरूर हिंदू संस्कृति से संबंधित कोई विशाल अस्त्र हो सकता है। स्तंभ का आकार बहुत विशाल था, जिसे निकालने के लिए बड़ी-बड़ी मशीनें लगाई जाती हैं और स्तंभ को निकालने की जद्दोजहद शुरू हो जाती है। उस गड्ढे के आसपास हजारों की तादाद में लोग जमा हो जाते हैं। सभी उत्सुकता से गड्ढे की तरफ देख रहे थे। खनिज विभाग के अधिकारी पूरी मशक्कत के साथ स्तंभ को निकालने में लगे होते हैं। खुदाई करते हुए अड़तीस घंटे गुजरते हैं। अचानक स्तंभ का आखिरी छोर इनके हाथ लग जाता है और जैसे ही हाइड्रोलिक मशीन की सहायता से स्तंभ को बाहर खींचा जाता है, वहां उपस्थित लोग जय भोले के नारे लगाते लगाते हैं, क्योंकि ये स्तंभ Bholenath के त्रिशूल की तरह प्रतीत हो रहा था, जिसकी पुष्टि पुरातत्व वैज्ञानिकों द्वारा की जाती है। वैज्ञानिकों के हाथ में बहुत बड़ी सफलता लगती है, क्योंकि वह हिंदू संस्कृति के प्रतीकों का शोध कई वर्षों से कर रहे थे और उन्हें आज तक इतना बड़ा जीता जागता उदाहरण नहीं मिला था, लेकिन आज उनकी ये खोज पूरी हो चुकी थी। त्रिशूल को अनुसंधान केंद्र में ले जाया जाता है। त्रिशूल मिलने की खबर से पूरे विश्व में जिज्ञासा पैदा हो चुकी थी। सभी जानना चाहते कि त्रिशूल वाकई Bholenath का है या यह कोई सामान्य ढांचा है। त्रिशूल की रिसर्च करने के लिए कई देशों से वैज्ञानिकों को आमंत्रित किया जाता है। सभी अपने अपने स्तर से त्रिशूल के कई पैमानों में जांच करते हैं और जब फाइनल रिपोर्ट आती है तो वैज्ञानिकों में खुशी की लहर दौड़ पड़ी, क्योंकि ये हजारों वर्ष पुराना Bholenath का ही त्रिशूल लग रहा था, क्योंकि इससे जुड़ी जानकारियां इस बात को प्रमाणित कर रही थीं कि यह पृथ्वी में उपस्थित किसी भी धातु से नहीं बना था, बल्कि अंतरिक्ष में उपस्थित विभिन्न प्रकार की चट्टानों के मिश्रण से इसका निर्माण हुआ था, जो कि अपने आप में अद्भुत अकल्पनीय था। वैज्ञानिक त्रिशूल मिलने की खुशियां मना रहे थे। अचानक प्राकृतिक वातावरण बदलने लगता है। गर्मी के मौसम में चारों तरफ जोरदार बारिश प्रारंभ हो जाती है। मौसम विभाग की जानकारी के अनुसार वर्षा अनिश्चित कारणों की वजह से प्रारंभ हुई थी।
इसके बाद में मौसम विभाग को कोई जानकारी नहीं लग रही थी और तो और सैटेलाइट से भी बारिश से संबंधित कोई संकेत प्राप्त नहीं हो पा रहा था। वैज्ञानिकों में उथल-पुथल मच चुकी थी, क्योंकि ऐसा पहली बार हुआ था कि प्राकृतिक घटनाओं का अवलोकन करने में उन्हें परेशानी हो रही थी। उन्हीं वैज्ञानिकों में एक ऐसे भारतीय वैज्ञानिक भी थे जो धार्मिक ग्रंथों की जानकारी रखते थे। तभी उन्हें अंदेशा होता है कि शायद इस त्रिशूल की वजह से मौसम का परिवर्तन हुआ है। वह सभी से कहते हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कि यह त्रिशूल जिस जगह पर उपस्थित था उसी वजह से प्राकृतिक संतुलन बना हुआ था और हमने त्रिशूल को उसकी जगह से हटाकर इस संतुलन को बिगाड़ दिया। भारतीय भारतीय वैज्ञानिक की वजह से त्रिशूल के बारे में बहुत सी जानकारी इकट्ठी हुई, इसलिए सभी वैज्ञानिक इनकी बात को गंभीरता से लेते हैं और त्रिशूल को वापस उसी जगह ले जाने का फैसला करते हैं जहां से वह वहां निकाल कर लाए थे। और दोबारा मशीनों की मदद से त्रिशूल को उठाने का प्रयास किया जाता है, लेकिन त्रिशूल का वजन बढ़ चुका था और बड़ी-बड़ी मशीनों से भी त्रिशूल को हिला पाना संभव नहीं हो पा रहा था। वैज्ञानिक चिंतित हो गए, उन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा था क्योंकि यह त्रिशूल इन्हीं मशीनों की मदद से लाया गया था और अब यह हिलने का नाम नहीं ले रहा। तभी भारतीय वैज्ञानिकों ने सलाह देते हुए कि त्रिशूल शक्ति का प्रतीक है और इसे यहाँ से हटाने के लिए भगवान Bholenath का आवाहन करना होगा। अब शायद Bholenath हमारी पुकार सुनेंगे। ShivPuja को संपन्न करने के लिए एक पुरोहित बुलाया जाता है जो Bholenath की संपूर्ण पूजा विधि का आयोजन करते हैं और इसी दौरान त्रिशूल अपने आप हिलने लगता है। उसे हिलता देख वैज्ञानिक हाइड्रोलिक मशीन से त्रिशूल को उठाने का आदेश देते हैं और अगले ही पल त्रिशूल एक पेड़ के पत्ते की तरह उठ जाता है। शिव की महिमा देखकर सभी वैज्ञानिक दंग रह जाते हैं। सभी हाथ जोड़ते हैं और Bholenath को प्रणाम करते हैं और जैसे ही त्रिशूल को गड्ढे में वापस प्रवेश कराया जाता है, अचानक बारिश रुक जाती है। वैज्ञानिक अब समझ चुके थे कि हमें भी प्राकृतिक चीज़ों को बिना उनका स्थान परिवर्तन किए ही शोध करना होगा, अन्यथा इस पृथ्वी का अस्तित्व ही नहीं रहेगा। और इसी के साथ शिव के रहस्यमय त्रिशूल का किस्सा खत्म हो जाता है। तो दोस्तों, ऐसी और भी दिलचस्प कहानी सुनने के लिए वीडियो को लाइक कमेंट करना ना भूलें। मिलेंगे फिर एक नई कहानी के साथ, तब तक जय हिंद, जय भारत, जय Bholenath.